तो आइए देखते हैं आपकी GST return किसे फाइल करना होता है और CSP के income पे GST क्यों लगता है ये दोनों बड़ा ही महत्पून question है और बार-बार हमारे CSP बंद वे पूछते जाते हैं कि हमें GST क्यों पे करना पड़ता है ठीक है तो दोनों एक दूसरे के पूरा question है तो पहले द होता है ठीक है उसको GST return करना पड़ता है ठीक है दूसरा है कि जिसका income 20 लाग से ज्यादा है इंकम इसको turnover account करेंगे जिसका turnover 20 लाग से ज्यादा है जिसको फाइल करना होता है ठीक है पूरे साल में अगर 20 लाग से उपर का turnover है तो उससे GST प्रोडक्ट सेल कर रहा है तो उस जिस्टी रिटर्न फाइल करना पड़ेगा ठीक है प्रोडक्ट सेल कर रहा है जो भी प्रोडक्ट सेल कर रहा है उनको सर्विस इसे फाइल करना पड़ता है यह हमारा इसका जबाब मिल गया पहला क्या कि जिसके नाम सी हो ठीक है किसी संस्था में आपने काम किया उस संस्था आपके नाम से दिन्वाइस जन्रेट किया है तो आपका यह अधिकार बनता है जिम्मेदारी बनती है कि आप इन्वाइस ज्यूसरा जिसका टरण वाइब विस लाग से उपर करता है यदि नान हो मिर्ज्ट में आप वोग कर रहे हैं मतलब जहां पर आपका सनस्था है आपकी जीस्टेट में इसके अलावा कि से स्टेट में आप सौड रुप्य का विजनेस कर रहे है तो आपको जीस्टी फाइल करना है दिर्गार चौत आप आप उनलाइन सर्विस कर रहे हैं या प्रोडक्ट बेच रहे हैं ठीक है तो आपको जीएस्ट रिटर्ण फाइल करता है यहां भी कितने रुपे का उजय से स्विगी हो गया जमाइटो हो गया ख्लीपकार्ट हो गया अमेजन हो गया जितनी भी ऑनलाइन की चीज़ है आप देख रहे हैं यहां पर जमाइटो के थरू आप 50 रुपे का भी कुछ प्रोडक्ट और कर रहे हैं तो आपको उसमें जीएस्टी आइड करके आपको देना पड़ता है ठीक है आप प्रोडक्क या जो भी ऑनलाइन आप सेल रहे हैं तो आपको जीएस्टी देना परता है फाइल सना परता है तक है एक लिए हम आते हैं अगली लाइण की CSP के income पे GST क्यों लगता है तो CSP के income पे जो GST लगता है इसके फिछे का रीजन है कि CSP online काम करता है जो अपना चौथा था कि online जो भी ब्यक्ति काम करता है service provide करता है या product बेजता है उसको जो है GST return फाइल करना पड़ता है तो जब GST return उसको लगता है उसे GST फाइल करना पड़ता है तो CSP को भी GST return फाइल करना होना चाहिए था यहां फाइल नहीं किया रहता है तो इसका जो पहला कारण है कि जिस ब्यक्ति के नाम से invoice generate होता है उसे GST return फाइल करना होता है ठीक है तो जो जो schol C.S.P. का income होता है ठीक है इसलिए ब्राइ मार्बाट कर देती है ओ सीयसी के नाम से होता है थिक है तो इनवाई वॠी काने का तरी का सेंसरे तो इसलिए दो कि खिना हो गया होगा कि यहां तक क्लियर होगा अब एक लाइन और हमाइट करते हैं यदि इंडिविज्वल स्थिवाइब करेगा और जब इडिवाइब करेगा और जब इन्डिविज्वल पीक नाम से तो जाइक सी बात इसको अपना पढ़ेगा तो मिया लग रहा है कि बाते क्लियर हो गई ठीक है अगले वीडियो में हम देखते हैं कि GSTN क्या है ठीक है GSTN क्या है GSTR क्या है GSTR क्या है GSTIN क्या है ठीक है और भी 2-3 रब्द है ठीक है 3B क्या है ठीक है यह सारी चीजे हम देखते हैं अगले वीडियो में Okay, bye.